हेलो फ्रेंड्स अब हम सिखते हैं मिस्टर फोटो को अपने केम्पीटर में कैसे इंस्टॉल करेंगे इस फोटो को हम उपन करें जैसे हमने फोटो साब को इस्टॉल करना सिखा था उसी तरीके से उसको उपन करने के बाद हमारे सामने फाल का नाम और उसके टाइब सो कर रहा है कि इसमें हमें आप्लिकेशन फाइल ढोट नहीं होती हैEstमें देखिए अप 17न नमबर पर उसके नीचे आते हैं तो यहां पर अप्लिकेशन फाइल है तोटल तीन अप्लिकेशन फाइल हमारी से फोटो के अंदर है बट simply हमें ये पचानना है कि वो कौनसे फाइल होगी जिससे ये प्रोग्राम हमारा इस्टॉल हो जाएगा तो mostly वो setup के नाम से आता है यहाँ देखिए setup लिखा हुआ है और setup के जब आगे चलते हैं तो ये एक application file होते है application file एक exe file होती है जिसको हमारी machine directly run कराती है केवल exe file Windows जिस file को run कराता है वो है application file जो exe format में होती है जैसे यहाँ पर आप right click करेंगे इसकी property में जाएंगे तो यहाँ पर आपको दिखेगा कि ये type of file में application file तो है बट किस format में है exe format में है अब इसको launch करने के लिए हमें क्या करना है इस setup पर double click करना है इस setup पर आप double click करेंगे यस पर click करें और जैसे हमने यस पर click किया हमारे सामने एक welcome message आया हम इसे next करें यस करें हमसे यहाँ destination folder के बारे में पूछा जा रहा है हम इसे default यहीं रणने देते हैं आप browse करके उसका location change कर सकते हैं next बटन पर click करें पुना हमसे setting के बारे में पूछा जा रहा है कि किस type का आप setup लेना चाहते है typical, compact या custom अगर हम नए user हैं हमे typical mode में program को install करना चाहिए और हम चाहते हैं कि यह installation में बहुत ही कम space हमारे computer में ले तो हमें compact mode में install करना चाहिए custom mode उन user के लिए होता है जो advanced होते हैं हम इस setting को typical mode में install करते हैं next करें पुना next करें थोड़ा सा यहां पर wait करें यह setup 100% run करेगा अब हमारा program setup is successful 100% install हो किया ok बटन पर क्लिक करें हमसे registration के बारे में पूछा जा रहा है हमने यहां पर क्लिक कर दिया register letter क्योंकि जैसे हम yes करेंगे yes हम तभी करेंगे जब हमारे पास internet connection है हमने register letter पर क्लिक किया और यह program का जो installation files हैं वो सारा यहां पर सूख करने लगा इसको यहां से close करें close करें जब इसमें ढूड़ेंगे तो mister photo हमारा install हो चुका है जो यहां पर सो कर रहा है क्लिक करें यहां पर क्लिक करें और हमारा mister photo first time पर कुछ इस तरीके से launch हो गया जहां पर कुछ यह sense दिखाय जा रहा है इस पर क्लिक करें यह बड़ा हो गया इसमें कुछ tools हैं जैसे की saturation हम कम और अधिक करें brightness को हम कम और अधिक करें context को हम manage करें blower को हम manage करें यह सारी सुवधाय हमें यहां पर मिलती हैं इसको zoom करें या पहले जैसे setting में reset कर दें इस तरीके के option यहां पर मिलते हैं हमने exit किया यहां पर हमारा मक्सद था इस program को install करना इसके जरिये हम printing का काम कर सकते हैं photo printing का काम कर सकते हैं यहां से close करें thank you यहां से यहां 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 माझे यू leaving